जब उसने दो नोजवान बच्चों को जिन्दा जलाने का काम किया था सरकार की जिम्यदारी उशी तिन पंती थी कि उसको गरबतार करते अबेशिंग चोटाला ने काए कि अगर उसको समय रहते गरबतार कर लिया जाता तो आज मिवात में इस तरह की गटना सामने नहीं आती अभै चोटाला ने कहाए कि आज मेवात के लोगों को सद्धावना की चरत नहीं पड़ती उनने कहाए कि आपका भाईचारा और मजबूत रहता सरकान ने जानभूच का सडियंत्र के तहत उसको पाहा रखा और उसी की वज़े से ये सारे प्रदेश्वा मिवात के हाला खराब गए एनल निता ने कहाए कि आप हिंदू हैं बहुत सारे हिंदू साथी आज रेली में आए अगर हिंदू मुसलमान में कोई विवाद होता तो आज आप यहाँ नहीं होते विधायक अभेश सिंग चोटाला ने कहाए कि यह करवाया गया था यह सडीयंत्र था मुख्य मंत्री आएगा तो पूछना कि आपने कहा था कि यह सडीयंत्र है तो सडीयंत्र करने वालों के नाम आज तक उजागर क्यों नहीं किया गई विधान सावा में चर्चा क्यों नहीं कराए गई विधान सावा के अंदर चर्चा करने से सरकार क्यों भागी अबैसिंग चोटाला ने कहा है कि इसको पहले गरपतार क्यों नहीं किया गया आज गरपतारी करके कहीं ना कहीं मरहम लगाने की कोशिश की जा रही है आपको बता दें कि अबैसिंग चुटाला ने कहा है कि गठवंदन के बारे में 25 सितंबर के बाद बता चलेगा अभी बहुत समय है अभी कुछ भी कहना जल्दवाजी है उन्होंने कहा है कि कौंग्रीश के निताओं को भी 25 सितंबर की रैली में निमंत्रन दिया जाएगा उन्होंने अपनी जीवन में उनसे सीखने की कोशिस की है उन सब को निमंत्रन दिया गया है सब लोग आए अगर उसको विफ्तार कर लिया जाता सनय पे रहते तो आज मेवाज में इस तरह की घटना नहीं होता है आज मेवाज के लोगों में तद्भावना की जुरूरत नहीं परता है आपका भाईचारा और ज्यादा मजबूत रहता है सरकार ने जान मूज करके एक संदियंतर के उसको बार रखा और उसी की वज़े से कि सारे परदेश के आज ने वाज के खराब हुए आप हिंदू है बहुत सारे हिंदू साथिया मुझे बैठे नजर आए अगर हिंदूर मुसल्मान में कोई विवाज होता ने वाज में दोग्रात होता तो आज आप यहां नहीं होते यह करवाया गया था यह सद्यंतर था मुख्य मंत्री आएगा तुम्हारे यहां पूछना उससे कि तैने यह बात कई थी कि एक सद्यंतर है तो सद्यंतर करने वाला हुए नाम आज तो गुजागर क्यों नहीं है विदान सभा में तर्चा क्यों नहीं कराई विदान सभा के अंदर चर्ट्या कराने से सरकार क्यों भागी और इसको पहले गिरफ्तार क्यों नहीं किया आज गिरफ्तारी करके कहीं मनम लगाने की कोशिश कर रहा है जब उनको इस बात का अशास हो गया कि तुम्हें मेवात में पैर रखने की जेगा नहीं मिलेगी तब कही ना कहीं दूष संसले करेज बहूं को जब शीЖांतरर कारी को कभी माफ में अभी समय है यह 35 आरिक के बात पता तलहाने में क्या है अब बहुत नहीं कुद्ध ऑच को भी बात करें ये को ममन नहीगे जया एग जब उनको नहीं कु जब हमने की बाटियों को बलाएं को बलाने है कि प इसके उपर जोदरी देविलाग के पर्टी जो भी शर्दा रखता हैं इन्होंने अपने जिवन में उंग से सीखा हैं उन्हों सबको निमंतर्ण है और सब लोग आएं जो हमेशन आते हैं हमने जितने लोगों के निमंतर्ण दिया है उन्हें 80-85 प्रीज़ती लोगों ने आमें कंसंट बेज़ी आने की उन्हें नितिश कुमार जी है लालू परशाद यादव जी है फुदव ठाक्रे जी है उसके साथ-साथ डाक्टर फारुक अब्दुल्ला है सिताराम यत्री है जेंट चोधरी है अनुमान बैनिवार है सत्पाल मलिक साव है अने एक लीडर है आप आओ तो सरी आपको निमंतर्ण है हम बताएंगे कि हमार याना परदेश के लोगों में सत्ता में आने के बाद उनको किस किसम की सूलियत देंगे सारी बात उतिल अगत बारत में विश्वाश एक नहीं है हिंदूस्तान में विश्वाश एक नहीं है तो फिर ये लोग जो कह रहे हैं इंडिया भारत ये सब लोगों में गलफव्यटा हमिश पैदा क मैं आपको अब ऐसा ना हो कभी यह सुनने में आए कि अब तुम मोदिस्तान बनाएंगे